हाँ तो नमस्ते दोस्तों, राधे राधे, राम राम। चलें करें अपने सेशन को कंटिन्यूअस। कंटिन्यूअस क्या आज बीमारियों का एंड he करेंगे, फिर नया कोई चैप्टर पढ़ेंगे साइंस का अपना, ठीक है। तो चलते हैं। देखो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, फर्स्ट देखो एंजाइम पूछ रहा है, एंजाइम किसके बने होते हैं। देखो एंजाइम, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा, इन सब के बारे में अपन पढ़ेंगे नेक्स्ट टॉपिक में है ये क्वेश्चन। यहाँ तो बस इनको ऐसे ही उठाया है। तो आप देखें जो एंजाइम होते हैं ना, एंजाइम आपके पास में वो किसके बने हुए होते हैं, प्रोटीन के बने हुए होते हैं एंजाइम, ठीक है। एंजाइम जो है वो प्रोटीन के बने हुए होते हैं, अभी इतना याद रख लें, ठीक है। प्रोटीन कहाँ से मिलती है, क्या चीज़ है, इन सब के बारे में जो अपने भोजन के अवयव है ना उनके बारे में अपन नेक्स्ट पढ़ेंगे, ठीक है, नेक्स्ट वाली यूनिट में। तो एंजाइम प्रोटीन के बने हुए होते हैं। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखो लैक्टोज युक्त डाइसेकेराइड है। भाई डाई का मतलब होता है दो। अब ये है कि लैक्टोज एक शुगर है, ठीक है, जो दो से मिलके बनी है। तो दो कौन कौन से हैं ये पूछ रहा है, उसके दो घटक कौन कौन से हैं। सेकेराइड का मतलब शुगर होता है, शर्करा होता है। तो लैक्टोज एक डाइसेकेराइड है जो कौन कौन सी से मिलके बनी है। मैं फिर से बोल रही हूँ, ये पहले दो चार क्वेश्चन है ना, ये अपन फिर से पढ़ेंगे नेक्स्ट वाले में, ठीक है। तो ये मिलके बनी होती है आपके पास में एक तो ग्लूकोज की यूनिट और एक ग्लैक्टोज की यूनिट, दोनों से मिलके बनता है क्या, लैक्टोज। और लैक्टोज पाया कहाँ जाता है, दूध के अंदर पाया जाता है, ठीक है। लैक्टोज शुगर दूध से मिलती है अपने को, दूध होता है ना उससे मिलता है। और उसमें क्या क्या कौन सी है, मोनोसेकेराइड बोलते हैं इन दोनों को। तो ये मोनोसेकेराइड कौन सी है, एक का नाम ग्लूकोज है, एक का नाम ग्लैक्टोज है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट पेंटाथेनिक एसिड क्या है। अब देखो केमिस्ट्री में अपन पढ़ते हैं, अगर एक है तो वर्ड आता है मोनो, दो है तो बाई या डाई, तीन है तो ट्राई, चार है तो टेट्रा, पांच है तो पेंटा। अब जहां भी पांच दिखे वो इसका आंसर होगा। तो पेंटोथेनिक का मतलब है पेंटोथेनिक एसिड, अम्ल। अब आपने विटामिन बी पढ़ा है, विटामिन बी उसके कई सारे टाइप होते हैं विटामिन बी के। तो उनमें देखो B one, B two, B three, B five, B nine, B twelve, इस टाइप से चलता है। तो पेंटाथेनिक जो नाम है ना वो कौन से का नाम है, पेंटा का मतलब पांच वाले का, तो विटामिन बी फाइव का। आ गया समझ। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखो डेक्सट्रोज को सामान्यतः किस अन्य नाम से जाना जाता है भाई, और दूसरा नाम भी है डेक्सट्रोज शुगर का, तो वो है अपने पास में ग्लूकोज। ग्लूकोज का दूसरा नाम क्या है, डेक्स डेक्सट्रोज। आती है देखो ऐड भी आते हैं इसके, अजय देवगन देता है, खेल रहे होते हैं तो वो ग्लूकोज का ऐड देता है, तो ग्लूकोज का ही दूसरा नाम क्या है, डेक्सट्रोज, ठीक है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट देखो, विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम अभी अभी आया था, बी फाइव का, विटामिन बी फाइव इसका नाम आया था। तो इसका कैसे निकाला था, यहाँ पाँच, तो पाँच के लिए वर्ड आता है पेंटा, तो पेंटाथेनिक एसिड, तो किसका होता है, पेंटाथेनिक एसिड अम्ल, ये तो होता है बी फाइव का, ठीक है। तो बी थ्री का पूछ रहा है यहाँ, थ्री का नाम होता है नियासिन, विटामिन बी थ्री का रासायनिक नाम होता है नियासिन, याद रख लेना। देखो विटामिन मैं फिर से बोल रही हूँ, विटामिन आप घोल के ही पी लेना, ठीक है, समझ रहे हैं आप। उनका रासायनिक नाम, उसकी कमी से होने वाली डिजीज, वो कहाँ से मिलते हैं, ये सब आपको याद रखनी है ये सारी बातें। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखो, विटामिन ई का रासायनिक नाम अभी आपके पास में सब आ गए हैं, vitamin A D E, sorry vitamin A B, दोबारा करते हैं, sorry, A A B C D E K, तो ये आपके पास में विटामिन है, ठीक है। इनमें से बी और सी तो कहाँ जल में विलय होते हैं, बाकी ए डी ई के ये कहाँ होते हैं, वसा में विलय होते हैं। अब ये पूछ रहा है विटामिन ई का रासायनिक नाम, सबका रासायनिक नाम, कमी से होने वाली डिजीज और ये कहाँ से मिलता है। रासायनिक नाम और कमी से होने वाली डिजीज तो आप अवश्य ही पढ़ लेना, ठीक है। तो इसका नाम है टोकोफेरोल। एस्कोर्बिक एसिड किसका नाम होता है, विटामिन सी का। तो इसका नाम क्या हो गया आपके पास, टोकोफेरोल, ठीक है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखो, मोटापे को नापने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? कोई उपकरण है, जैसे देखो डॉक्टर कानों में यूज करता है एक स्टेथोस्कोप बोलते हैं, जो हृदय की धड़कन को मापने के लिए काम में लिया जाता है। तो ऐसे ये पूछ रहा है मोटापा, ओबेसिटी बोलते हैं ना जिसको, मोटापा। तो मोटापा को मापने के लिए काम में ली जाती है B M I, B M I ये रही। बी एम आई का मतलब बॉडी मास इंडेक्स। एक पर्टिकुलर उनका ये होता है कि भाई जिसकी हाइट इतनी है या फिर एज इतनी है उसके अकॉर्डिंग वेट है ना, वो तो सही है, ठीक है। फिर उससे कम या ज़्यादा है, ज़्यादा है तो क्या हो जाता है मोटापा, और कम है तो क्या हो बे मतलब जितना होना चाहिए उस लेवल से नीचे हो गया। तो इसके लिए यूज किया जाता है body mass index B M I, मोटापा को मापने के लिए, ठीक है। मोटापा भी एक डिजीज है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखो, लीमर क्या है? मानव शरीर में एक हड्डी होती है ऐसी सी नाम की, पर उसका नाम है फीमर, लीमर नहीं फीमर, जो सबसे लंबी हड्डी होती है, जांग में पाई जाती है, सबसे लंबी हड्डी जांग होती है ना अपनी, उसमें पाई जाती है सबसे लंबी हड्डी। और कहाँ मिलती है? थाई, जांग में। फिर दे रखा है कैंसर के विकास का एक प्रकार, नहीं, कैंसर का विकास हो रहा है उसका मतलब अध्ययन को तो बोलते हैं अपन ओनकोलॉजी, और उसका तो ये नहीं है ओनकोलॉजी, ये भी नहीं है लीमर। नेक्स्ट दे रखा आपके पास में एक साधारण मशीन, काई की मशीन, ये भी नहीं है। देखो मेडागास्कर में पाए जाने वाला एक जानवर है जिसको बोलते हैं लीमर। जैसा कुत्ता, बिल्ली, हाथी, शेर, चीता ये होते हैं ना, वैसे ही होता है लीमर। तो ऑप्शन देखो किस हिसाब से बनाया है। मेडागास्कर में पाए जाने वाला एक जानवर होता है। अपने को तो देखने में बिल्ली जैसे ही लगता है, अपने लीमर को तो देखा नहीं है, पर देखें थोड़ा सा इमेजिनेशन करें इसकी। ये है लीमर, इसको बोलते हैं, मेडागास्कर में पाया जाता है ये लीमर। मेडागास्कर द्वीप समूह है, वहां पाया जाता है, गास्कर, मेडागास्कर में मिलता है। देखो सुंदर सुंदर आंखें हैं, बिल्ली की तरह ही है ये, देखने में तो अपने को तो ऐसा ही लगता है। इसको लीमर बोलते हैं, ठीक है। कोई मशीन नहीं है, कोई हड्डी नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखो, न्यूरोलॉजिकल जन्मजात विकार के कारण के रूप में एक ज्ञात जीका वायरस किसके कारण फैलता है? है तो ये वायरस, पर अगर ये गर्भवती महिला में फैल जाता है तो एक तरह से ये क्या हो जाता है, जन्मजात भी हो सकता है, ठीक है। उसको हो गया ना, उस महिला को हो गया जो प्रेग्नेंट है, तो उससे ये नेक्स्ट जनरेशन में भी फैलता है, ठीक है। तो उसमें ये पूछ रहा है कि ये किसके काटने से फैलता है, वायरस है तो ये काटने से फैलता है एडीज मच्छर। मच्छर होता है, और कौन सा मच्छर, Aedes, Zika virus, Z I K A, ठीक है, ये होता है, ये एडीज मच्छर के काटने से फैलता है जीका वायरस। इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन भी, 16 में आया है, काफी बार आया वैसे ये उसी एग्जाम में। अब देखो नेक्स्ट भी यही पूछ रहा है जीका वायरस किसके द्वारा मनुष्य में फैलता है, तो देखो झिंगुर, खरगोश, चूहा, ऑप्शन अच्छे अच्छे हैं ना। ये फैलता है मच्छर के द्वारा। कौन सा मच्छर, अभी लिखा था आपने, एडीज मच्छर के द्वारा फैलता है, ठीक है। आ गया नेक्स्ट, नेक्स्ट पे चलते हैं। ओटीसी द्वारा दवा क्रोसिन एक दवा है जो क्या काम में आती है, बोल रहा है दर्दनाशक। हाँ दर्दनाशक तो होती है, ये दर्द को कम करती है। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए ओटीसी है क्या चीज़। देखो कई कई दवाई के लिए अपने को डॉक्टर के पास नहीं जाना होता, अपन डायरेक्ट जाते हैं कहाँ, मेडिकल स्टोर पे, और खुद ही लेके आ जाते हैं। वो ओटीसी होती हैं जिनके डॉक्टर अपन खुद ही होते हैं कि दर्द हो रहा है ऐसे ही कुछ तो ले आते हैं ना, तो वो ओटीसी की उसमें आता है over the counter, over the counter, बिना पर्ची की दवा, बिना पर्चे वाली बोलते हैं इनको, बिना पर्चे वाली दवा। ना कोई लाइन में लगना, ना कोई बात, ना डॉक्टर को कोई फीस देनी, अपन गए और ले आए, उसको ओटीसी बोलते हैं, ओवर the counter. अब ये बोल रहा है ये दर्दनाशक होती है ओटीसी, दर्द होता है तो अपने को, और बुखार हो जाती है तो भी अपन ले लेते हैं, ला के लेते हैं ना मेडिकल पे जाके, तो ये होती है दर्दनाशक एवं ज्वरनाशक, रोगाणुनाशक के लिए तो देखो एंटीबैक्टीरियल है ना, जो एंटीबायोटिक जिनको बोलते हैं, एंटीबायोटिक काम में ली जाती हैं, तो इसका ऑप्शन होगा दर्दनाशक एवं ज्वरनाशक, जो दर्द को भी कम करती हैं और जो बुखार को भी कम करती हैं, उनको अपन ओटीसी में इंक्लूड कर लेते हैं। ठीक है, चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखो, निम्नलिखित को पढ़ें और उस पर आधारित सवाल का जवाब दें। अच्छा देना है। जीका अभी पढ़ा है, किसके द्वारा फैलता है? एडीज वायरस, मच्छर एडीज एजिप्टी, जो डेंगू भी फैलाता है, चिकनगुनिया, पीले बुखार को भी संचारित करता है। अब ये देख लेना, ये डेंगू याद रखना, चिकनगुनिया, येलो जवर और ये क्या है, जीका वायरस, ये सब कौन फैलाता है? मच्छर फैलाता है। ठीक है, संचारित करता है। वह एक बी द्वारा फैलता है। हाल ही में यह वायरस ब्राजील में तेज गति से फैल रहा है। कब फैल रहा है ये? 2016 में अप्रैल में फैल रहा था। ठीक है, करंट का है ये पाया गया। वायरस भ्रूण के मस्तिष्क को नुकसान पहुंचाता है और मस्तिष्क को बढ़ने से रोकता है। अभी देखो मैं फिर से बोल रही हूँ, जो प्रेग्नेंट लेडीज होती है ना, उनमें ये हो जाने पे एक तरह से जन्मजात का रूप भी ले सकता है, क्योंकि उस माता को होने पे ये बच्चे में चला जाता है, तो आनुवंशिक बीमारी हो गई एक तरह से हो उस टाइम। तो गर्भवती महिला को तो इसका सबसे ज़्यादा खास ध्यान देना चाहिए, क्योंकि उसके द्वारा तो ये अदर प्राणी में भी फैल रहा है। तो ये इससे अनुच्छेद से कौन सा निष्कर्ष निकलता है? देखो करंट में जा रहा है उस टाइम का ये क्वेश्चन 2016 में बोल रहा है कि ब्राजील में फैल रहा था ये। तो ये है कि ये क्या करता है, जीका वायरस कंप्यूटर के लिए हानिकारक है, कंप्यूटर के लिए है, यहाँ तो बीमारी की बात कर रहे हैं तो कंप्यूटर तो क्या ही काम में आएगा। जीका वायरस से केवल भ्रूण को नुकसान पहुंचाता नहीं, भ्रूण को पहुंचाता, ये केवल ना होता ना तो तो ये सही है भाई, भ्रूण को पहुंचाता है ये, ठीक है, पर ये केवल जीका वायरस मच्छर से फैलता है। जीका वायरस ना ना ब्राजील तक ही क्यों, ये तो अपने कहीं भी फैल सकता है, ठीक है, इंडिया में भी कहीं भी फैल सकता है भाई, जहाँ भी ये वायरस मच्छर होगा वहीं फैल जाएगा। तो इसका आंसर होगा जीका वायरस मच्छर द्वारा फैलता, एक ही बस ये मच्छर मच्छर मच्छर, इस पे आधारित शायद तीसरा या चौथा क्वेश्चन है ये, किसके द्वारा फैल रहा है जीका वायरस? एडीज मच्छर, याद रख लेना। और इसके साथ में ये भी याद रखना, डेंगू, चिकनगुनिया, पीला बुखार और एक मलेरिया भी मच्छर के द्वारा फैलता है, पर वो मच्छर दूसरा है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? जीका वायरस के द्वारा फैलता है। और मस्तिष्क मतलब किसके भ्रूण, मतलब मस्तिष्क को नुकसान पहुंचाता है ये, तो ये पहुंचाता है भ्रूण के। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखो, येलो बुखार अभी आया है, जिसको येलो फीवर, पित्त ज्वर मुख्य रूप से इंसानों के बीच में कैसे फैलता है, अभी तो आया है। देखो पीला बुखार दे रखे है क्या इसमें, ये रहा येलो मतलब पीला बुखार, येलो, ठीक है, फीवर। तो ये किसके द्वारा फैल रहा है? अब इसका ये तो समझ में आ गया, ये मच्छर के काटने से फैलता है, ये भी मच्छर, ये भी मच्छर, तो ये तो दोनों क्या हो गए, रोंग हो गए। अब ये है कि एक में मेल मच्छर दिया, एक में फीमेल मच्छर दिया। मैंने आपको पहले भी बताया था कि बीमारी फैलाने में कौन से मच्छर ज़्यादा एक्टिव हैं फीमेल, तो ये फैलता है मादा मच्छर के काटने से, मादा एडीज मच्छर के काटने से फैलता है येलो फीवर, ठीक है। मादा एनोफिलीज से फैलता है क्या, मलेरिया। पढ़ा है तो इन्हीं में सब में। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी बीमारी हार्ट से संबंधित नहीं है, दिल से संबंधित नहीं है, ऐसे बोल रहा है, ठीक है। तो इनमें पढ़े एन्यूरिज्म। एन्यूरिज्म तो धमनियों पे ऐसे धमनी, और धमनी क्या करती है, धमनी और शीरा दो होती हैं, आर्टरी और वेन बोलते हैं जिसको। ये तो लेके जाती है शुद्ध ब्लड, रक्त, शुद्ध रक्त, और ये क्या लेके जाती है, अशुद्ध। शुद्ध और अशुद्ध का मतलब जानते हैं आप, इसमें तो O2 युक्त होता है, ऑक्सीजन युक्त, और इसमें जो ब्लड होता है वो CO2 युक्त होता है। अब जो एन्यूरिज्म है ना, उसमें जो धमनी होती है, ऐसे पाइप मान लो एक तरह से ये पाइप है, तो इनमें कहीं पतला होना, कहीं सकरा होना, इस टाइप से होना, तो ब्लड का जो सर्कुलेशन है वो सही से नहीं हो पाता, वो बीमारी तो एन्यूरिज्म होती है। तो दिल से संबंधित है, मतलब ये तो आपको नहीं पे जाना है, तो ये पूछ रहा है, ये तो है। कार्डियोमायोपैथी, देखो कार्डियक मैंने नाम भी बोला था, ये अपना हैट है, मैंने फोर चेम्बर का बनाया, देखो आपके जैसा है ना वैसा तो मैंने बनाया नहीं है। ये ऊपर तो है आलिंद, दोनों दोनों है, एक दायां है एक बायां है, ये दोनों तो आलिंद है और ये नीले हैं, तो ये है अपना। तो इसके बाहर जो मसल्स होती है ना यहाँ पर, उनको बोलते हैं कार्डियक मसल्स। तो ये भी हो गई कार्डियक मायोपैथी, ये इसी का नाम है तो इसी से होगा ना, तो ये भी है और ये भी है। नेक्स्ट चलते हैं डिप्थीरिया, ना ये तो नहीं है। डिप्थीरिया आया था आपके पास में, यहाँ एक ट्रिपल वैक्सीन लगती है जिसमें देखो क्या है, डिप्थीरिया, पर्टुसिस, टिटनेस, ये प्रेगनेंसी टाइम में एक टीका लगता है, ठीक है, तीन बीमारियों को रोकने का काम करता है, तो इसका आंसर तो डिप्थीरिया हो जाएगा। आगे देखा मा, मायोकार्डियल रप्चर, तो ये भी है। कार्डियक नाम कहाँ से जुड़ा हुआ है, हृदय से, हार्ट से जुड़ा हुआ है, हृदय, सॉरी क्या लिखा गया ये, हृदय, हार्ट, हार्ट से जुड़ा हुआ है, तो ये भी है, ये भी है और ये भी है, तीनों हार्ट से रिलेटेड बीमारियां हैं, बाकी डिप्थीरिया नहीं है, ये डीपीटी में इंक्लूड हो जाता है। आ गया समझ? चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखो, आरएमएबी दवा अपने वर्ग में दुनिया की पहली तेजी से काम करने वाली दवा जल्द ही, कब की बात कर रहा है ये, 2016 की, एक तरह से जल्द ही भारत में लॉन्च होने वाली है यह दवा किस बीमारी के काम आती है। अगर आपने मेरा सेशन पढ़ा है तो मैंने आपको किसी एक क्लास में बताया, मैं भी फर्स्ट क्लास में मैंने आपको बताया होगा कि 2016 में एक इंडिया ने एक खोज की थी जो किसको रोकने की दवा थी, वो वो थी एंटी रेबीज। रेबीज कैसे फैलता है? वायरस के द्वारा। कुत्ता, बंदर, सॉरी चमगादड़, ठीक है, कुत्ता, बंदर, चमगादड़, इनके काटने से फैल जाता है। और इसमें रोगी व्यक्ति जल को देख के डरने लगता है, जिसको बोलते हैं हाइड्रोफोबिया। पढ़ा था ये ऐसा कुछ, हाइड्रोफोबिया। तो इस दवा को किसने खोज किया था, ये करंट में गया फिर से क्वेश्चन, इसको किया था भारत ने, ठीक है। ये बोला कि भारत में जल्दी लॉन्च होने वाली है, तो ये अप्रैल मई में हो गई होगी, अप्रैल देखो पाँच अप्रैल का ये पेपर, तो उसका है रेबीज रोधी दवा, ये है रेबीज ह्यूमन मोनोक्लोनल एंटीबॉडी, नाम होगा इसका rabies human monoclonal antibody, full form, ये भी ध्यान में रख लेना। तो ये उस टाइम का क्वेश्चन है, अब तो देखो करंट में था उस टाइम, अब तो कोविड का चलता है ज़्यादा, ठीक है, अब तो थोड़ा तो कोविड भी पुराना हो चुका है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखो, समझ में आ गया ना उसका आंसर, रेबीज रोधी दवा है ये जो इंडिया ने लॉन्च की थी। नेक्स्ट पे चलते हैं। देखो एनीमिया, रक्ताल्पता स्थिति किसकी वजह से होती है? अपने होता है ब्लड, ब्लड में कमी आ जाए, थोड़ी अपन ऐसे पढ़ते हैं, ब्लड में कमी आ जाए तो उसको बोलते हैं एनीमिया। अब ब्लड में भी देखो, एक तो होता है प्लाज्मा और एक होती है ब्लड सेल, प्लाज्मा और एक होती है cells, blood cells. Blood cells भी तीन टाइप की होती हैं, एक होती है आरबीसी, एक होती है डब्ल्यूबीसी, एक होती है प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स तो आपके पास में आरबीसी में कमी आ जाए, आरबीसी की फुल फॉर्म होती है रेड ब्लड सेल, लाल रक्त कणिका। तो लाल रक्त कणिका में कमी आने पर कौन सी बीमारी हो जाती है? एनीमिया, लाल रक्त कणिका, रेड ब्लड सेल्स कणिका, ठीक है। चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गया समझ में। अब देखो चलते हैं, कैंसर के इलाज में बाह्य विकिरण थेरेपी में निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? ये देखो आइसोटोप हैं आपके पास में जो दे रखे हैं, अपने पास में आवर्त सारणी है ना, उनमें एलिमेंट है, ये ये है कोबाल्ट, ठीक है, ये है प्लूटोनियम पीटी, ये है आयोडीन, ये है हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के तो तीन समस्थानिक होते हैं, हाइड्रोजन एक नंबर पे आता है, इनके नंबर हैं टोटल आवर्त सारणी में 118 तत्व अभी तक ज्ञात हो चुके हैं, तो उनमें उनका यूज दे रखा है। तो कैंसर के इलाज में थेरेपी दी जाती है ना, तो थेरेपी में ये बोल रहा है कि विकिरण थेरेपी कौन से को दिया जाता है, तो उसमें दिया जाता है कोबाल्ट का एक समस्थानिक है कोबाल्ट 60, उसका यूज किया जाता है, ठीक है। किसका यूज किया जाता है ये तो याद रख लेना, ये तो चलते रहते हैं। आयोडीन का यूज कहाँ किया जाता है? घेंगा या जो गलगंड डिजीज हो जाती है ना, वहां पर you, use किया जाता है। तो इसका ये बोल रहा है कैंसर में किसका यूज किया जाता है? कोबाल्ट 60 का। चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट देखो, निम्न में से कौन सा एक कोशिकीय जीव है? एक कोशिकीय मतलब जिसमें सिंगल कोशिका है। बाकी देखो जो प्राणी है ना उनका जैसे सबसे पहले तो एक कोशिका बनी है। अब जो छोटे जीव है ना, एमीबा है, हाइड्रा है, इस टाइप के जीव उनमें एक कोशिका होती है, वही सारे काम करती। तो यहाँ बोल रहा है एक कोशिकीय जीव है जो काला आजार नामक एक रोग पैदा करता है, ठीक है। तो उसका कारण क्या है? तो उसका कारण है एक जीव जिसका नाम है लिस्मानिया डोनोवनाई। डोनोवनाई ये इनके बायोलॉजिकल नेम होते हैं। जैसे केमिस्ट्री में तो नाम बोल देते हैं केमिकल नेम, वैसे बायोलॉजिकल में अगर बॉटनी में तो क्या हो गया बॉटनिकल नेम, और जूलॉजी में तो जूलॉजिकल नेम। तो ये इनका बायोलॉजिकल नेम है। ये एक जीव है, ठीक है, उसका नाम है लिस्मानिया डोनोवनाई, जो कि कालाजार डिजीज पैदा करता है। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नेक्स्ट देखते हैं। देखो नेक्स्ट, फूड पॉइजनिंग हो ही जाती है, ये तो होती रहती है, होने की सबसे अधिक संभावना होती है, कब होती है? तो ये देखो सूक्ष्म जीवों द्वारा खराब किए गए भोजन को खाने से। इस टाइप का क्वेश्चन भी आपके पास में एक आया था। एक लड़की जो मिठाई खा रही है उस पर मक्खी बैठी थी, उसने मक्खी को हटा दिया और फिर उसको खा लिया, तो वो किस बीमारी से पीड़ित होती है? ध्यान आ रहा है आपको? वो उसका आंसर था हैजा, हैजा से पीड़ित होने वाली है वो। तो ये बोल रहा है फूड पॉइजनिंग कम हो, कब हो जाती है? तो अपन देखो सूक्ष्म जीवों द्वारा खराब किए गए भोजन को खा लेते हैं तो उस कंडीशन में प्रशीतित खाद्य पदार्थ को खाने से, ये ठंडे की बात कर रहा है, ठंडा ठंडे से भी हो जाता है, पर इसका ये आंसर सही है घर का बना खाना खाने से। अच्छा बीमारियां होती हैं क्या घर का खाना खाने से? ऑप्शन देखो कितना अच्छा है। नेक्स्ट देखो परिरक्षक मिला हुआ भोजन खाने से। परिरक्षक मतलब देखो कोई चीज खराब हो जाए तो उसको बचाने के लिए उसमें जो मिलाते हैं ना उसको बोलते हैं परिरक्षक। जैसे सोडियम बेंजोएट ये काम में लिए जाते हैं। मछलियां हैं, अब वो एक फिक्स टाइम होता है ना भाई, इतने टाइम तक रह सकती हैं, तो परिरक्षक के रूप में उन पे नमक लगा के फिर उनको आइस में रखना, तो ये परिरक्षक है। तो इनको खाने से नहीं है, क्या होगा आपका आंसर? सूक्ष्म जीवों द्वारा खराब किए गए भोजन को खाने से। आ गया समझ? चलें चलते हैं नेक्स्ट। साइक्लोन थर्टी, साइक्लोन एक वो भी है क्या, साइक्लोन आता है ना, देखो साइक्लोन, टोर्नेडो, थंडरबोल्ट ये आते हैं ना, भूकंप, अर्थक्वेक टाइप का एक, तो उसमें ये हवा का एक गोल गोल रूप होता है जो उठा लेता है सब कुछ, गाड़ियां वगैरह भी उठा लेता है, तो ये है। पर यहाँ तो कोई अपन डिजीज में पढ़ रहे हैं, तो देखो एक पार्टिकल है, एस्केलेरेटर है, जिसका चिकित्सा में उपयोग किया जाता है, यह किस रोग से ग्रसित रोगियों की सहायता करता है? ये पूछ रहा है कि ये साइक्लोन थर्टी है ना, साइक्लोन थर्टी बात करें तो ये एक कोबाल्ट का ही मान सकते हैं आप, ठीक है। तो ये किया जाता है कैंसर के उपचार में। देखो पीछे भी आया था इसका कोबाल्ट साठ अभी आया था ना, कोबाल्ट साठ का यूज किया जाता है, पीछे अभी क्वेश्चन में आया। तो ये वैसे ही साइक्लोन थर्टी है ना, इसका यूज भी किसमें, कैंसर के पता लगाने में, निदान में, तो इनमें सहायता करता है। आ गया समझ? चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखो।
नोमोफोबिया क्या है? अच्छा है क्वेश्चन तो, नोमोफोबिया। अब देखो आपके क्वेश्चन आया है अभी आरआरबी एनटीपीसी में, और वो भी 2021 में। और ये जब आया था ना तो उस टाइम पर देखो कुछ आते हैं best photo of the year, best word of the year, best line of the year, ऐसा कुछ आता है ना। तो उस टाइम ये जो वर्ड है ना तो 21 में ये मतलब best word of the year भी मिला था इसको कि ये है क्या चीज़, क्योंकि ये है ही ऐसा। आप जब इसका पढ़ेंगे, घर के संपर्क से बाहर होने का डर, घर में ही रहे बस, कुएं का मेंढक होना, बाहर जाएं तो डर, ये होते हैं। देखो डर का मतलब, फोबिया का मतलब डर होता है, तो यहाँ फोबिया दे रखा है तो ये तो पता है कि अब आगे तो डर ही आएगा, तो डर तो सब में दे रखा है। फिर ये दे रखा है सेलुलर फोन, जो अपन यूज करते हैं, फोन वाले ध्यान देख लेना, के संपर्क से बाहर होने का डर, फोन यूज कर रहे हैं और उसको छोड़ दें और उसके बाहर रहने का डर, ये तो सब में ही होगा शायद, ऐसा लगता है आज के दिन तो नोमोफोबिया। आंसर इसका यही है। देखो डिजीज में ये पूछा है, पर इसका डिजीज से वैसे कोई रिलेशन नहीं हुआ, बस फोबिया एक भयभीत होना, उसी वजह से इस क्वेश्चन को यहाँ ले लिया। कंप्यूटर के संपर्क में रहते हैं लोग, तो ये बोल रहा कि उसके संपर्क से टूटने का डर, बाहर होने का डर, ये भी नहीं है। टीवी के संपर्क से बाहर होने का डर, अब जो भी लड़कियां या फिर जो भी मेरी एज जैसी मान लें, थोड़ी बड़ी मान लें, सीरियल देखती हैं तो उनमें भी होगा कोई ना कोई कि हाँ टीवी में रिचार्ज खत्म हो जाएगा या फिर टीवी नहीं चलेगा तो सीरियल को खोने का डर, तो उनमें भी फोबिया है, सब में होता ही है। अब ये देखो सेलुलर फोन के संपर्क से बाहर होने का डर, ठीक है, no phone, no mobile phone है इसका ये है कि देखो ये फुल फॉर्म भी नो मोबाइल फोन, ठीक है, मोबाइल फोन नहीं रहा तो सेलुलर फोन के संपर्क से बाहर होने का डर। अच्छा क्वेश्चन है, अच्छा ही आंसर है, आ गया ना अब तो समझ। ये जो वर्ड आते हैं ना, थीम आती हैं कई, देखो करंट में थीम आती है, कई वर्ड आते हैं, तो उन पे भी फोकस किया जाता है। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखो स्वाइन फ्लू, ये भी आया था थोड़े टाइम पहले, इनमें से किसकी वजह से फैलता है? तो मोस्ट ऑफ बीमारियां फैलाने वाले कौन होते हैं? बैक्टीरिया और वायरस होते हैं, और फंगल डिजीज भी होती हैं जैसे दाद, और ये परजीवी है ना, ये भी फैलाते तो पर ये कम फैलाते हैं। तो इसका आंसर होगा फ्लू जो भी फैलाते हैं ना, आपके पास में ये कोरोना है, स्वाइन फ्लू है, बर्ड फ्लू है, ये सब किसकी वजह से फैलते हैं? वायरस की वजह से। तो ये इसका आंसर क्या होगा? विषाणु। और विषाणु को क्या बोलते हैं? वायरस। दोनों ही नाम आपको ध्यान रखनी है। स्वाइन फ्लू का आंसर क्या होगा? वायरस। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखो साइट्रस कैंकर, सिट्रस कैंकर भी बोलते हैं, एक डिजीज है, एक रोग है, पर ये किससे फैलता है ये पूछ रहा है, ठीक है, कैसे है? तो ये कौन सा है? बैक्टीरिया से होने वाला है मतलब जीवाणु, वायरस से होने वाला मतलब विषाणु, हार्मोन संबंधी डिजीज है या फिर फंगल डिजीज है मतलब कवक संबंधी रोग। तो ये होता है सिट्रस कैंकर रोग जो होता है ये कैसे होता है? जीवाणु बैक्टीरिया से फैलता है। दोनों नाम याद रखने हैं सबके जो बोर्ड पे लिखे हुए हैं, बैक्टीरिया हार्मोन का तो हार्मोन ही रहेगा, हार्मोन बोल दो, हार्मोन बोल दो, ठीक है, पर इनके दो दो नाम है, दोनों याद रखने। इसका दूसरा नाम वायरस है, इसका नाम फंगी या फंजाई, दोनों ही लिखे जाते हैं ये वाले। तो ये है, इसका आंसर क्या होगा, ये बैक्टीरिया जनित डिजीज है। आ गया समझ? चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखो, इनमें से किसका उपयोग कैंसर के उपचार में किया जाता है? आया होगा अभी अभी थोड़ी टाइम पहले ही आया है, कहीं ना कहीं ध्यान है तो आप क्वेश्चन को पढ़ते ही इसका आंसर जरूर टाइप करेंगे, ठीक है। तो ये इसका आंसर क्या था, कोबाल्ट 60। समस्थानिक भी याद रख लेना, कोबाल्ट 60 का यूज किया जाता है किसमें, कैंसर के उपचार में। आ गया समझ? अगर आपको रिकॉल और ना पढ़ा हुआ तो आप दिमाग लगा के पढ़ रहे हैं, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पेलेग्रा की कमी के कारण होता है। अब पेलेग्रा, फिर यहाँ ऐसे कोई ब्रेकेट टाइप मान लिया, किसकी कमी के कारण होता है ये पूछ रहा है। तो पेलेग्रा होती है एक डिजीज जिसमें ऐसे स्वेलिंग टाइप आ जाती है, सूजन वगैरह, ठीक है। तो ये विटामिन बी की कमी से होता है। अब विटामिन बी के तो काफी टाइप पढ़ते हैं आप, पढ़ते हैं ना विटामिन बी, उनमें one two three five four nine ऐसे कुछ पढ़ते हैं ना, तो उनमें ये किसी ना किसी की कमी के कारण होता है, तो वो होता है नियासिन की कमी के कारण। और ये है vitamin B three. Vitamin B three का नाम है, रासायनिक नाम है नियासिन, और नियासिन की कमी के कारण रोग होता है पेलाग्रा। तो एक तो आपको कंफर्म याद होगा, अब यहाँ से इसको याद रख लेना, और एनी टाइम जब तक आपकी एग्जाम एग्जाम नहीं, आप एनी टाइम ही याद रखना, क्योंकि देखो डिजीज है तो डिजीज तो कभी किसी को भी हो सकती है, तो इनको तो आप याद रख लें। विटामिन बी थ्री की कमी के कारण कौन सा हो जाता है, बी थ्री का रासायनिक नाम है नियासिन और रोग हो जाता है पेलाग्रा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखो, ल्यूकोडर्मा की बीमारी है, ऐसे भी यहाँ भी ये मान लें कि यहाँ ऐसे ब्रैकेट है, ठीक है। तो ये दे रखा है कि ल्यूकोडर्मा किसकी बीमारी है, थ्रोट गले की है, आईज आंख की है, त्वचा की है, लीवर की है। तो लीवर से संबंधित तो होता है देखो जॉन्डिस जिसको बोलते हैं पीलिया, आंखों से कंजक्टिवाइटिस बोलते हैं, और थ्रोट गले से संबंधित होती है घेंगा या गलगंड डिजीज। अब देखो डर्मिस होती है ना, डर्मिस वो किसको बोलते हैं इंग्लिश में, त्वचा को। देखो साइंस में मैंने पहले भी बताया कि मोस्ट ऑफ क्वेश्चन है ना उनका हिंदी और इंग्लिश दोनों याद रखें। तो डर्मिस का मतलब त्वचा होता है, तो ल्यूकोडर्मिस किसका रोग हुआ, त्वचा से संबंधित रोग हो गया, डर्मिस से संबंधित हो गया। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पे, स्किन भी होती है त्वचा। नेक्स्ट पे चलते हैं। जीका वायरस के पहले टीके जिसका नाम था जीका वेक का नाम किया गया था, किसके द्वारा किया गया था ये बोल रहा है। अब दो कंपनी तो दे रखी है जापान की दाइची सांक्यो और एक एस्टेलस फार्मा, और दो दे रखी है भारत की। तो देखो जीका वायरस है ना, उसकी जब किसके द्वारा फैलता है? मच्छर के काटने से फैलता है। एडीज मच्छर होता है, उसी के जैसा होता है डेंगू, चिकनगुनिया, पीला बुखार आया पीछे, उसी टाइप से ये फैलता है। गर्भवती महिला में होने से एक तरह से आनुवंशिक रोग भी हो सकता है, बच्चों में जा सकता है। अब ये जो है ना, ये उपलब्धि किसने हासिल की थी? भारत ने। अब भारत की भी दो कंपनी है, तो इनमें से भारत बायोटेक, ठीक है, इसने हासिल की थी इसको खोजने की उपलब्धि। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट देखो, डाइक्लोफिनेक एक दवा है, जेल आता है डाइक्लोफिनेक का, अपन लगाते हैं ना ऐसे, देखो लग जाती है तो ऐसे नीला नीला सा निशान हो जाता है कहीं भी, तो उसको डाइक्लोफिनेक जेल की मसाज करने से वो सामान्य हो जाती है त्वचा जो भी है। त्वचा सॉरी दवा के कारण भारत में अधिकांश विलुप्ति के कगार पर है। किसकी जाति, जाति पूछ रहा है कि डाइक्लोफिनेक जेल जो बना ना उसकी खोज हुई, तो उसकी खोज से चलो अच्छी है, एक खोज हुई, लेकिन ये पूछ रहा है कि उसकी कौन से जो जीव हैं उनमें कमी आ गई है, तो इनमें आ गई है गिद्ध। गिद्ध होते हैं मरे हुए जो ये पशु वगैरह होते हैं, देखो पहले देखे हमने तो जोड़ होते थे उनमें खाने के लिए आते थे, उस पशु को खाने के लिए, पता नहीं उनको उनकी सुगंध से आते थे या उड़ते हुए उनकी नज़र थी तो वहाँ पे खाने के लिए आते थे। तो गिद्ध की संख्या क्या हो गई है, कम हो गई है। ये तो ऐसे याद रखना, अभी थोड़े टाइम पहले यह बाईस में आया है, दो हज़ार बाईस में आरआरबी ग्रुप डी में आ गया समझ में, डाइक्लोफिनेक जेल की वजह से। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। दो चले गए क्या? हाँ, ये विनको नाइनटीन का उपचार करने वाली पहली स्वदेशी दवा है जिसे निष्क्रिय मतलब सार्स को। अब देखो अपना क्वेश्चन है, अभी अपन 2024 में जी रहे हैं, 2024 में डिजीज पढ़ रहे हैं, तो कोविड की बात ना हो ऐसा तो फिर सेशन ही अधूरा रह जाता है अपने। तो ये वहीं से रिलेटेड, देखो का नाम आते ही कोविड, ये 19 दिखते ही तो आपको कुछ तो समझ में आ जाता होगा। सार्स कोव टू वायरस के स्पाइक ग्लाइकोप्रोटीन के साथ प्रतिरक्षित करके विकसित किया गया में प्राप्त, अब ये में यहाँ ऐसे में प्राप्त सीरम को संश्लेषित करके, अब ये बोल रहा है कि इनमें से कौन सा जानवर है जिसका सीरम उठाया था, जिसको प्रतिरक्षित मतलब मिक्स करके, ठीक है, ग्लाइकोप्रोटीन के साथ मिक्स करके और ये बनाया था विनकोव 19। तो ये किसके साथ मिक्स किया था? हॉर्सेज, घोड़ा, ठीक है, घोड़ा होता है ना, उसके ग्लाइकोप्रोटीन के साथ मिक्स करके। ये यहाँ से या तो ये कभी क्वेश्चन में ले जाएगा इस ऑप्शन को और यहाँ से ऑप्शन बना देगा, तो ये भी याद रखना सार्स कोव टू और इससे कौन सा बनाया विनकोव 19, ठीक है, आ गया समझ। ऐसे फैक्चुअल क्वेश्चन है, याद रख लेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट देखो, निम्नलिखित में से कौन कोविड नाइन्टीन का ओमिक्रॉन हाइब्रिड स्ट्रेन है जो अप्रैल 2022, अच्छा अप्रैल 2022 में आया, ये 20 में आई थी पहली वेव, 21 में सेकंड वेव जो अपने लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल थी, 21 वाली मई में आई थी। और फिर ये दे रखा अप्रैल 2022 में एक और आई जिसका नाम क्या दिया था इसे, ओमिक्रॉन हाइब्रिड स्ट्रेन। कोविड नाइन्टीन के ही रूप चल रहे हैं, थर्ड रूप है इसका। तो इसमें ये पूछ रहा है कि कौन सा जो था अपने पास में, कौन सा वेरिएंट था इसका, तो वो वेरिएंट था X E, X E variant था, ये याद रख लेना आप। जो 2022 में आया था ना अप्रैल में, उसका नाम था एक्स ई ओमिक्रॉन, वही जुकाम बुखार ऐसे लक्षण आ जाते थे इनसे। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट देखो, भारत की पहली स्वदेशी कोविड नाइन्टीन वैक्सीन बनाई है, ठीक है, को B B I L, B B I L की फुल फॉर्म आनी चाहिए, अच्छा यही पूछेगा क्या लास्ट में। बी बी I L द्वारा भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद आई सी एम आर, देखो इसका नाम ऐसे इंडियन काउंसिल हो गया ये मेडिकल रिसर्च, ठीक है, राष्ट्रीय विषाणु विज्ञान संस्थान N I V one by four सहयोग से विकसित किया गया। इसने वन बाई फोर दिया, उसने बचा हुआ दिया। तो ये पूछ रहा है बी बी I L का पूर्ण रूप, full form of B B I L. तो इनमें से सब में दे रखा है एल मतलब लिमिटेड होगा, सही है, और आई मतलब इंटरनेशनल होगा, ठीक है सबका। अब देखो बी का एक का मतलब है Bharat biotech international limited, question आया 2022 में और वो भी सितंबर में, ठीक है। तो ये दे रखा है Bharat biotech international limited B B I L, ये वाली आपके पास में है। तो ये कैसे है, इसकी फुल फॉर्म पूछी है, इसकी फुल फॉर्म याद रखना, एन आई वी की भी याद रख लेना और बी बी I L की भी याद रख लेना। और बी बी एल किन दो ने मिलकर बनाई है, तो वो बनाई आई सी एम आर और एन आई वी, ठीक है। चलें, ये थे अपने क्वेश्चन। अब देखो डिजीज की शायद 8-9 क्लास हो गई हैं। अब डिजीज आप इनमें से कंप्लीट पढ़ लें, अदर जगह से भी जहां से भी अवेलेबल हो पढ़ लें आप। डिजीज में आपको सबसे ज़्यादा तो ये विटामिन की कमी से होने वाले रोग, ये आप पूरे के पूरे पढ़ लें। अब आपके पास में नेक्स्ट जब क्लास होगी ना तो कोई न्यू सेशन लेके आएंगे जिसमें न्यू टॉपिक होगा, या तो आप कमेंट करके डाल देना कि कौन सा पढ़ना, या फिर हम ले आएंगे। अब देखो फिर से वही बात, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। Thank you, धन्यवाद।